Hello my genius family, this is Purushottam here welcoming you to Genius Academics. आज के हमारे इस सेशन में हम डेवलपमेंट चैप्टर को ही कंटिन्यू करेंगे और इसका पार्ट टू देखेंगे। और आज के हमारे इस सेशन में इस पूरे चैप्टर को आज हम फिनिश कर देंगे, पूरा कंप्लीट कर देंगे। आप में से अगर किसी ने डेवलपमेंट चैप्टर का पार्ट वन नहीं देखा है then don't worry, link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप उधर जाकर भी वीडियो को चेक कर सकते हैं। So let's begin with our today's session. So आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है इनकम एंड अदर Criteria. तो देखिए, पिछले सेशन में हमने क्या देखा था कि हम कंट्रीज को कंपेयर करते हैं और पता लगाते हैं कि कौन सा कंट्री डेवलप्ड है और कौन सा कंट्री अंडर डेवलप्ड है। अब उसके लिए हम क्या देख रहे थे, एवरेज इनकम देख रहे थे कि कौन सी कंट्री की एवरेज इनकम ज़्यादा है और कौन से कंट्री की एवरेज इनकम कम है। तो अब देखो, डेवलपमेंट के लिए क्वेश्चन आता है कि क्या सिर्फ हम इनकम को ही इंपॉर्टेंस देते हैं? तो ऐसा नहीं है। हम डेवलपमेंट देखते वक्त सिर्फ पैसे नहीं देखते हैं, सिर्फ इनकम नहीं देखते हैं कि इनकम ज़्यादा है तो ये हम नहीं कह सकते कि वो एरिया ज़्यादा डेवलप्ड होगा। देखिए कैसे, जब हम इंडिविजुअल लेवल पर डेवलपमेंट की बात करते हैं, हम खुद के डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो हम खुद भी सिर्फ इनकम को इम्पोर्टेंस नहीं देते। ये एग्जाम्पल के थ्रू भी हमने समझा था कि मान लो आपको कोई जॉब दे रहा है पर वो आपको इनकम बहुत ज़्यादा दे रहा है, आपकी इनकम वो बहुत ज़्यादा रख रहा है पर वो आपको फ्रीडम नहीं दे रहा, तो क्या आप वो जॉब को एक्सेप्ट करोगे? नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि आप बहुत सी जगहों पे सिर्फ पैसा नहीं देखते हो, सिर्फ इनकम नहीं देखते हो, आप बाकी Criteria को भी देखते हो। You also see other criterias. वैसे ही जब कंट्री की बात आती है, कोई एरिया की बात आती है, तो हम सिर्फ इनकम को नहीं देखते हैं, हम सिर्फ पैसे देख के बता नहीं देते हैं कि इधर के लोग ज़्यादा कमा रहे हैं तो हम ये नहीं कहेंगे कि ये एरिया ज़्यादा डेवलप्ड है, हम बाकी चीज़ों को भी देखते हैं। चलिए इसको डेटा के थ्रू हम समझते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू। अब देखिए, सबसे पहले हम इनकम के बारे में बात करते हैं कि कौन से स्टेट का इनकम सबसे ज़्यादा है। ये हम डेटा के हिसाब से हम एनालाइज करते हैं और पता करते हैं कि क्या इनकम ज़्यादा होने से वो एरिया डेवलप्ड हो जाता है, इसे समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए हरियाणा का, हरियाणा का पर कैपिटा इनकम कितना है, हम ये सिर्फ एनालाइज के लिए हम ये देख रहे हैं और ये डेटा है 2015-16 का। ओके, तो हरियाणा का पर कैपिटा इनकम कितना है, 1,62,034।
ओके, ये इतना ज़्यादा इसका पर कैपिटा इनकम है। और केरला का पर कैपिटा इनकम कितना है? हरियाणा से कम, one thousand, one, one lakh forty thousand one hundred ninety, ये केरला का पर कैपिटा इनकम है। और बिहार का कितना है? Thirty one thousand four hundred fifty four per capita income है। तो इधर आपको क्या पता चल रहा है कि हरियाणा का सबसे ज़्यादा पर कैपिटा इनकम है, हरियाणा के लोग सबसे ज़्यादा इनकम उनका अर्न हो रहा है। अब चलिए नेक्स्ट डेटा देखते हैं। ये तो हमने इनकम की बात कर ली, अब बाकी चीज़ों को भी देखते हैं। क्यों? क्योंकि हम डेवलपमेंट में सिर्फ पैसों को महत्व नहीं दे रहे हैं, हम बाकी चीज़ें भी देख रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि हरियाणा बाकी चीज़ों में भी टॉप करता है या नहीं। तो चलिए समझते हैं इसे। सबसे पहले बात आती है infant mortality rate. Infant mortality rate यानी कि ऐसे बच्चों का प्रोपोर्शन जो कि एक साल कंप्लीट किए बिना ही उनकी डेथ हो जाती है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो कि जन्म तो लेते हैं पर वो एक साल तक जी नहीं पाते, एक साल कंप्लीट करने से पहले उनकी डेथ हो जाती है। तो इससे हमें क्या लगता है, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि उधर का हेल्थ सिस्टम उतना अच्छा नहीं होगा जो कि बच्चे एक साल तक भी सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे मामलों में हरियाणा में कितने बच्चे हैं जो कि एक साल भी कंप्लीट नहीं कर पाते हैं और उनकी डेथ हो जाती है। तो हजार बच्चों में से थर्टी थ्री थाउजेंड बच्चों में से थर्टी थ्री बच्चे जो हैं उनकी डेथ हो जाती है बिना पहला बर्थडे मनवाए मनाए। ओके, वो अपना फर्स्ट बर्थडे भी सेलिब्रेट नहीं कर पाते और उनकी डेथ हो जाती है। और वही केरला में देखें तो केरला में ये नंबर कम है, केरला में कम बच्चों की डेथ होती है। तो इधर आप क्या देख रहे हो कि केरला भले उसका इनकम कम है पर उधर की हेल्थ फैसिलिटी इधर अच्छी है। क्यों? क्योंकि इधर देखिए हजार बच्चों में से सिर्फ टेन बच्चों की ही डेथ हो रही है, ओके, जो इन्फेंट बच्चे हैं। और वही बिहार में ये नंबर बहुत ज़्यादा है, थर्टी एट बच्चे जो हैं वो बिना एक साल कंप्लीट किए ही उनकी डेथ हो जाती है। अब चलिए देखते हैं इधर का लिटरेसी रेट। लिटरेसी रेट यानी कि ऐसे कितने लोगों का प्रोपोर्शन है जो कि कोई भी एक भाषा पढ़ लिख सकते हैं या फिर वो लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, ओके, या समझ सकते हैं। तो ऐसे लोग कितने हैं इस एरिया में? तो हरियाणा में कितने लोग हैं? थाउजेंड में से 82 लोग हैं जो कि पढ़ लिख सकते हैं। वहीं केरला में कितने लोग हैं? 94। इधर भी देखो केरला फिर से लिटरेसी रेट में आगे जा रहा है। देखो ये हरियाणा को पीछे छोड़ रहा है केरला इसमें भी, और इधर बच्चे भी कम, कम मर रहे थे, इधर भी कम डेथ हो रही थी, और इधर पढ़े लिखे लोग भी केरला में ज़्यादा हैं हरियाणा से। और बिहार इसमें भी पीछे है। ओके, लिटरेसी रेट इधर कितना है? 62, यानी कि थाउजेंड में से सिर्फ 62 लोग ही पढ़े लिखे होते हैं, वो समझ सकते हैं कोई भी एक लैंग्वेज।
तो देखो हमने लिटरेसी रेट देख लिया, अब आता है net attendance ratio. Net attendance ratio क्या होता है? देखो ये जो टर्म्स आ रहे हैं ना, infant mortality rate, literacy rate, net attendance ratio, ये आपके बोर्ड में एक मार्क्स के लिए डेफिनेशन के लिए आ जाता है। तो अगर आपके इसके notes चाहिए ना तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिए हैं, तो आप उधर से पढ़ सकते हो वीडियो के बाद। तो चलो नेट अटेंडेंस रेशियो क्या होता है तो इसे समझो। जो 14 से 15 साल के यानी कि 14 से 15 ईयर का जो एज ग्रुप होता है उसमें से कितने बच्चे स्कूल जाते हैं, स्कूल अटेंड करते हैं, यानी कि कितने लोग पढ़ रहे हैं 14 से 15 एज ग्रुप में, ऐसे कितने बच्चों का प्रोपोर्शन है, तो वो देखते हैं। हरियाणा में कितने लोग हैं ऐसे? 61 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि स्कूल को अटेंड करते हैं, पढ़ते हैं। वहीं केरला में ये भी ज़्यादा लोग हैं, यानी कि बच्चों के पढ़ने वाले सबसे ज़्यादा कहाँ पे हैं, बच्चे पढ़ने वाले कहाँ पे सबसे ज़्यादा हैं? केरला में। 14 से 15 एज ग्रुप के बच्चे सबसे ज़्यादा केरला में स्टडी कर रहे हैं, स्कूल को अटेंड कर रहे हैं। वहीं बिहार में ये नंबर फिर से कम हो जाता है, यानी कि इधर 14 से 15 ईयर के बच्चे जो हैं वो स्कूल को अटेंड ही नहीं करते, वो स्कूल ही नहीं जाते। तो इधर ये 43 इधर नंबर घट गया है। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि भले हरियाणा का पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, वन लाख सिक्सटी टू थाउजेंड इसके पार है, ओके, हरियाणा का, पर बाकी चीज़ों में हरियाणा पीछे चला जा रहा है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि सिर्फ इनकम ज़्यादा होने से वो डेवलपमेंट नहीं हो जाता उस एरिया का। उधर देखो भले ज़्यादा लोग कमा रहे हैं, पर उधर देखो 33 बच्चे जो हैं वो एक साल भी कंप्लीट नहीं कर पाते, उनकी डेथ हो जा रही है। लिटरेसी रेट में भी हरियाणा पिछड़ जा रहा है और उधर के बच्चे भी कम स्कूल जा रहे हैं। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो केरला है वो भले उसका पर कैपिटा इनकम कम है, पर वो बाकी चीज़ों में अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि सिर्फ हम इनकम के बेसिस पर नहीं बता सकते कि हरियाणा में लोग ज़्यादा कमा रहे हैं मतलब इधर सब डेवलपमेंट हो चुका है, ऐसा नहीं है। ये चीज़ हमें समझना है इकोनॉमिक्स में कि इनकम ही डेवलपमेंट को डिसाइड नहीं करता, हम अदर Criteria को भी देखते हैं। इसको हमने अभी एग्जाम्पल के थ्रू समझ लिया। ओके, ये आपने समझ लिया अच्छे से। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं। अब आइए public facilities के बारे में समझते हैं। ऐसी बहुत सी फैसिलिटीज होती हैं जो कि हम सभी पब्लिकली एंजॉय करते हैं। फॉर एग्जांपल स्कूल, ट्रांसपोर्टेशन, बस हम देखते हैं, वो क्या है, वो public facility है। उसमें ऐसा नहीं है कि बस आपके अकेले के लिए वो चल रही है, उसमें बहुत से लोग जाते हैं और उस बस को पब्लिकली यूज करते हैं, वो पब्लिक के लिए है। तो ये क्या हो रहा है, ये एक public facility के अंदर आता है। अभी जो public facilities हैं ये मेनली किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आते हैं, गवर्नमेंट के रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आते हैं। इसके बारे में हम सेकेंड चैप्टर में भी और डिटेल में समझेंगे। तो जो public facilities हैं ये हमारा लाइफस्टाइल इंप्रूव करने में मदद करती हैं, ये हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ाती है।
अब इस सेंटेंस को समझिए, इस सेंटेंस का अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। Money in your pocket can not buy all the goods and services that you may need to live well. आपके पास पैसा है तो ये जरूरी नहीं होता कि पैसे से आ, आप कुछ भी खरीद सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं होता। ओके, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट, आप पैसे से पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट नहीं खरीद सकते। और जो है प्रोटेक्शन फ्रॉम इन्फेक्टियस डिसीज, आप जो है पैसों से बीमारियों से नहीं बच सकते। तो ये सब क्या है, इस सब, इन सब चीज़ों के लिए एक पब्लिक अवेयरनेस चाहिए। ये सब हम सभी पब्लिकली एंजॉय करते हैं। जो हमारा एनवायरनमेंट है, ये आप चाहोगे कि आप पैसे देके पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट खरीद लो, तो ये क्या पॉसिबल है? एग्जाम्पल के लिए आप देखिए दिल, दिल्ली में, दिल्ली में क्या होता है, ज़्यादातर सबकी पर कैपिटा इनकम ज़्यादा ही होती है, पर क्या उधर पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट है? नहीं है। भले उधर के लोगों के पास पैसा है पर वो पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट नहीं खरीद सकते। इस, इन चीज़ों के लिए उनको पब्लिक अवेयरनेस क्रिएट करना होगा। तो ऐसे क्या हो रहा है कि हमें पता चल रहा है कि मनी जो है वो हर चीज़ नहीं खरीद सकती। बहुत सी ऐसी फैसिलिटी होती है जो कि हम सभी पब्लिकली एंजॉय करते हैं और हम सभी को एक पब्लिक अवेयरनेस चाहिए उन चीज़ों के लिए। अब देखिए पब्लिक फैसिलिटीज जरूरी क्यों है, why public facility is important, तो इस चीज को समझिए। जो पब्लिक फैसिलिटी है कोई एक तो अकेला यूज करता नहीं है, हम सभी मिलके यूज करते हैं ना, वी यूज इट कलेक्टिवली. हम पब्लिक फैसिलिटी को कलेक्टिवली यूज करते हैं, सभी मिलके यूज करते हैं। अब देखो जब हम सभी, अ, मिलके कोई एक चीज को यूज करते हैं तो वो हमें सस्ता पड़ता है, चीपेस्ट पड़ता है। आपको एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाता हूँ। मान लो आपकी पूरी सोसाइटी है, तो आपकी सोसाइटी में एक वॉचमैन होगा, एक गार्ड होगा। तो क्या कर रहे हो आप सभी मिलके एक गार्ड को रख रहे हो, तो उसको आपको, अ, क्या देना पड़ता होगा, सैलरी देनी पड़ती होगी। पर मान लो आप सभी ने डिसाइड किया कि हम अपने अपने घर का अकेले अकेले एक गार्ड रखेंगे, तो आप सभी को वो महंगा पड़ेगा। आप भी, अ, एक गार्ड रखोगे, उसको सैलरी दोगे, आपका बगल वाला भी एक, अ, वॉचमैन रखेगा, वो भी उसे पैसे देगा। तो इससे क्या होगा, सबका पैसा जो है वो आपको महंगा पड़ेगा। वही अगर आप सभी मिलके एक वॉचमैन रखते हो तो क्या होगा, आप सभी थोड़ा-थोड़ा दोगे और क्या होगा, आपका वॉचमैन भी हो जाएगा और आपको वो सस्ता भी पड़ेगा। तो ऐसे क्या हो रहा है, जब हम चीज़ों को मिलके यूज़ करते हैं तो वो हमें सस्ता पड़ता है, वो हमें चीपेस्ट पड़ता है। तो समझ गए, इसलिए जो है पब्लिक फैसिलिटी जो है वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। एग्जाम्पल के लिए सिक्योरिटी, मैंने आपको सिक्योरिटी का भी एग्जाम्पल दिया। साथ में ट्रांसपोर्टेशन, आप देखना आप अपनी गाड़ी से मान लो जाते हो, आपको मान लो 2 किलोमीटर दूर तक जाना है, तो आप अगर अपनी गाड़ी का यूज़ करोगे तो पेट्रोल, देखो आजकल पेट्रोल का भी दाम बहुत बढ़ गया है, तो आपका पेट्रोल बहुत ज़्यादा खर्च हो जाएगा और वो चीज़ आपको महंगी पड़ती है।
वही अगर आप गवर्नमेंट की बस यूज़ करते हो या फिर कोई भी पब्लिक पब्लिकली जो गाड़ी चलती है ना, जो सबको पब्लिकली सबको पहुंचाती है जगहों तक, उसमें अगर आप जाओगे तो आपको कम ही पैसों में आप उसी जगह पे पहुंच जाओगे। पर हम लोग खुद का यूज़ करते हैं गाड़ी तो वो हमें महंगा पड़ जाता है। तो इधर भी हम क्या देख रहे हैं कि अगर हम चीज़ों को पब्लिकली यूज़ कर रहे हैं, अगर हम कोई पब्लिक बस यूज़ कर रहे हैं तो वो हमें सस्ता पड़ जाता है। तो इससे भी आप समझो कि public facility कितनी इंपॉर्टेंट है। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स। जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसमें अगर आप जाओगे तो उधर भी वो आपको चीपेस्ट पड़ता है, वो आपको सस्ता पड़ता है। इसलिए हमारी जो है public facility important है। अब इससे जो है अदर Criteria भी इंप्रूव होता है, like infant mortality rate, literacy rate etcetera. अब आप सोचोगे कि public facility से इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कैसे कम होगा और लिटरेसी रेट बढ़ेगा कैसे? तो देखो, public facility के अंदर स्कूल आ जाते हैं, हॉस्पिटल्स आ जाते हैं, ये सभी हमारी public facilities के अंदर आ जाती हैं। अब जब गवर्नमेंट स्कूल्स बनवाएगी, हॉस्पिटल्स बनवाएगी, तो हॉस्पिटल बनने से क्या होगा, अगर मान लो कोई बच्चा जो है वो अभी उसका जन्म हुआ है तो बहुत से बच्चों को ट्रीटमेंट भी चाहिए होता है, वो कई बार उनकी हेल्थ अच्छी नहीं होती, तो अगर वो हॉस्पिटल्स में जाएंगे तो उनकी जान बच सकती है, पर हॉस्पिटल ही नहीं होगा तो बच्चों की डेथ हो जाएगी, और डेथ होगी बच्चों की तो वो किस में आते हैं, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। ये हमने समझा था ना कि एक साल से कम बच्चों की डेथ हो जाती है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट के अंदर वो आते हैं। पर उनको अगर इलाज मिल जाएगा टाइम से तो क्या उनकी डेथ होगी? नहीं होगी उनकी डेथ, वो बच सकते हैं। तो इस तरीके से हमें क्या पता चल रहा है कि गवर्नमेंट के फैसिलिटी देने की वजह से बच्चों की डेथ कम हो सकती है, साथ में लिटरेसी रेट भी बढ़ेगा। स्कूल खुलेंगे तो जो पास में जो भी बच्चे रहते होंगे वो स्कूल, उस स्कूल में जाएंगे और उनको पढ़ना लिखना आएगा। तो जब कोई पढ़ लिख लेगा तो वो, वो क्या करेगा, लिटरेसी रेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो आप समझ रहे हो कि public facility से जो है हमारा परफॉर्मेंस ऑफ अदर Criteria भी इम्प्रूव हो जाता है और हमारा कंट्री डेवलपमेंट में आगे पहुंचने लगता है। तो ये हम समझ गए। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक समझते हैं। अब हमारा नेक्स्ट अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है BMI। BMI यानी कि Body Mass Index। ये एक इंडेक्स होता है और इस इंडेक्स की मदद से हम पता लगा पाते हैं कि कौन से बच्चे जो हैं, कौन से पर्सन जो हैं वो नरिश्ड है, अंडर नरिश्ड है या फिर ओवरवेट है, यानी कि वो पोषित है या कुपोषित है, ये हम पता लगा लेते हैं BMI की मदद से। अब क्वेश्चन आता है कि BMI find कैसे करें। तो देखो, BMI आप खुद का भी फाइंड कर सकते हो। आप चाहते हो ना कि आपको भी पता करना है कि आप नरिश्ड हो, अंडर नरिश्ड हो या फिर ओवरवेट हो, तो आप खुद का भी BMI निकाल सकते हो। अब निकालेंगे कैसे BMI? तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना वेट लेना है कि आपका वेट कितना है और वो वेट किसमें होना चाहिए, किलोग्राम में।
और साथ में आपको क्या लेना है, आपकी हाइट आपको पता होनी चाहिए, वो भी मीटर स्क्वायर में। अब देखो ये दोनों पता होने के बाद आपको क्या करना होगा, आपका जो वेट है केजी में उसको डिवाइड करना है हाइट के स्क्वायर से। ओके, हाइट के स्क्वायर से आपको डिवाइड करना है, फिर आपको नंबर मिलेगा और उस नंबर से आप पता लगा सकते हो कि आप नरिश्ड हो, अंडर नरिश्ड हो या फिर ओवरवेट हो। अब ये जो नंबर है BMI का नंबर, ये अगर 18 से कम आया, लेस देन 18 आया, तो मतलब आप क्या हो, अंडर नरिश्ड हो। ओके, अगर पर्सन का जो है BMI 18 से कम आता है मतलब कि वो अंडर नरिश्ड है, और अगर 15 से ज्यादा आता है इसका मतलब वो पर्सन क्या है, ओवरवेट है। और अगर ये नंबर जो ये निकाल रहे हैं हम, ये अगर 18 से 25 के बीच में आए, 18 टू 25 के बीच में आए, तो वो क्या होते हैं, वो नरिश्ड होते हैं, यानी कि वो पोषित हैं। अब इसमें जो है हम ग्रोइंग चिल्ड्रेन को इवेलुएट नहीं करते, क्योंकि जो बच्चे बढ़ रहे होते हैं उनमें हम सडन चेंजेस देखते हैं, like growth in height, growth in weight, तो इसलिए हम उनको इवेलुएट नहीं कर सकते हैं। तो समझ में आ गया कि BMI कैसे निकालते हैं, और BMI की मदद से हम पता लगाते हैं कि देश में कितने बच्चे ऐसे हैं जो कि नरिश्ड हैं, अंडर नरिश्ड हैं। ओके, इस तरीके से हम पता लगाते हैं कि कितने व्यक्ति जो हैं वो पोषित है या फिर कुपोषित हैं। तो इस तरीके से आप खुद का भी BMI निकाल सकते हो और ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए ये अब हमने समझ लिया, आप देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है Human Development Report. अब ये जो है HDR है, ये एक रिपोर्ट है जो कि तैयार की जाती है UNDP की तरफ से। UNDP publishes Human Development Report. ये आपको वन मार्क्स के लिए भी पूछ सकते हैं कि Human Development Report जो है वो कौन पब्लिश करता है, तो UNDP, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या है, यूनाइटेड नेशन Development प्रोग्राम। अब ये जो है Human Development Report में हम जो है कंट्री को एक इंडेक्स बनाते हैं जिसमें हम सीक्वेंस देते हैं, हम रैंक देते हैं कि कौन सा एरिया जो है वो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है Development के टर्म्स में, कि कौन Development में आगे चल रहा है। अब देखो Development के लिए जो है इसमें जो है उन लोग सिर्फ इनकम को नहीं देखते हैं, ये चीज आपको समझना है कि उन लोग सिर्फ पैसा नहीं देखते हैं कि इस एरिया में लोग ज्यादा कमा रहे हैं मतलब कि इसको फर्स्ट नंबर पे रख दो, ऐसा उन लोग नहीं करते हैं। उसमें उन लोग जो है, जैसा कि हम जानते हैं, income is an inadequate measure of the level of development. Income हमें नहीं बता सकता कि कौन सा एरिया जो है वो कितना डेवलप है। ये हमने देखा एग्जाम्पल के थ्रू भी कि इनकम अपने आप में कंप्लीट मेजर नहीं है Development के लिए।
अदर फैक्टर्स भी होते हैं like health, education, standard of living are some of the important factors. हम हेल्थ का भी उधर देखते हैं कि उधर के लोग कितने हेल्दी हैं, उधर का हेल्थ सिस्टम कितना है, कैसा है, तो ये भी इम्पोर्टेंस रखता है एक डेवलपमेंट में। साथ में एजुकेशन, यानी कि उधर का एजुकेशन लेवल कैसा है, उधर के लोग कैसे पढ़े लिखे हैं, उधर का लिटरेसी रेट कैसा है, ये सब चीज़ें भी हम देखते हैं। और ये पॉइंट तो मैंने आपको बताया कि जो यूएनडीपी है वो पब्लिश करता है human development report. You have to remember this point. अब देखो ये जो रिपोर्ट है इसमें किन किन बातों को इन लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं, ये जब ये रिपोर्ट बनाते हैं तो उन लोग कौन कौन सी बातों का ध्यान रखते हैं वो हम देखते हैं, और ये आपको थ्री मार्क्स के लिए भी आ सकता है। तो सबसे पहला बात उन लोग क्या ध्यान में ध्यान में रखते हैं, एजुकेशनल लेवल। उन लोग एजुकेशनल लेवल को ध्यान में रखते हैं, लाइक लिटरेसी रेट। उन लोग लिटरेसी रेट भी देखते हैं कि उस कंट्री में कितने लोग पढ़े लिखे हैं, उस हिसाब से भी वो रैंक देते हैं। दूसरा क्या है, हेल्थ स्टेटस या like life expectancy. Life expectancy यानी कि जो एक्सपेक्टेड लाइफ होता है जीने का, मतलब कि हम पहले से एक्सपेक्ट करते हैं ना कि ये जो है ये साठ साल तक जिएगा, कोई बोलता है ये नब्बे साल तक जिएगा, तो ऐसे ही जो है अलग अलग कंट्री में अलग अलग लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में जो है वो ज़्यादातर लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होती है, सिक्सटी टू सिक्सटी सिक्स। वहीं जापान में वो नब्बे साल तक होते हैं, नाइन्टी इयर्स टू हंड्रेड ईयर्स। तो इस तरीके से क्या है, सबका लाइफ एक्सपेक्टेंसी अलग अलग है। ओके, ये उन कंट्री पे डिपेंड करता है, तो वो भी उन लोग देखते हैं। Human Development Report तैयार करते वक्त इस बात को भी उन लोग ध्यान में रखते हैं। साथ में थर्ड पॉइंट क्या आता है, पर कैपिटा इनकम, यानी कि एक पर्सन लगभग कितना कमा रहा है, एवरेज इनकम, ये भी उन लोग देखते हैं। तो इधर क्या उन लोग इनकम तो देख रहे हैं पर बाकी चीजों को भी देख रहे हैं, like health status, educational level, और इन बातों का ध्यान रख के वो एक इंडेक्स तैयार करते हैं, एक इंडेक्स प्रिपेयर करते हैं जिसमें वो रैंक देते हैं कि ये कंट्री अच्छा परफॉर्म कर रही है, इसको फर्स्ट रैंक दे दिया। इस तरीके से उन लोग रैंक देते हैं। अब आपका एक होमवर्क देता हूं मैं इधर, आपको पता लगाना है कि Human Development Index में इंडिया का रैंक क्या है, ये आपको पता करना है। ओके, आप कहीं से भी रिसर्च करके ये आप कमेंट कर सकते हैं। अब देखो हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Sri Lanka is a small country but has perform better in HDI than India. अब देखो श्रीलंका भले छोटा सा कंट्री है, उसकी इकोनॉमी जो है वो इंडिया से कम है, लेकिन Human Development Report में, Human Development Index में जो श्रीलंका है वो इंडिया से आगे है। यानी कि उधर के लोग जो हैं उनका एजुकेशनल लेवल अच्छा है, उधर का हेल्थ स्टेटस अच्छा है। तो ऐसे क्या हो रहा है, इकोनॉमी भले उधर कम है पर उधर के लोगों का बाकी जो Criteria है वो ज़्यादा फुलफिल कर रहे हैं। तो इस तरीके से जो है श्रीलंका जो है वो इंडिया से आगे है। तो इन बात को हमें समझना है Human Development Report में। तो ये हमें समझ में आ गया। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। अब आता है हमारा one of the most important topic, sustainability of development. इस टॉपिक को आप समझो। Sustainability of development मतलब क्या होता है कि Development जो है वो प्रेजेंट में होना चाहिए। ये नहीं बोल रहे कि अभी आप Development मत करो, पर Development इस तरीके से करो कि आने वाले पीढ़ियों को उससे कोई प्रॉब्लम ना हो। जो फ्यूचर जनरेशन है उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। Sustainable development aims at fulfilling the needs of today without compromising the needs of the future generation. यानी कि Development आज होना चाहिए, प्रेजेंट में Development हो अच्छी बात है, पर Development इस तरीके से करो कि फ्यूचर जनरेशन को उससे कोई प्रॉब्लम ना हो। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ, आज हमारे पास ग्राउंड वाटर है, कई जगहों पर ये खत्म हो चुका है ग्राउंड वाटर। तो क्या हो रहा है, हम इसका ओवर यूज कर रहे हैं। यानी कि देखो ग्राउंड वाटर जो है ये बारिश होता है दोबारा से वो फिल हो जाता है, पर एक बात को समझो, वो जितना फील हो रहा है उससे ज्यादा हम एग्जॉस्ट कर दे रहे हैं, उसको खत्म कर दे रहे हैं। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, हम रिसोर्सेस को डिप्लीट करते जा रहे हैं। और एक समय ऐसा आ सकता है जब हमारा ground level, ground water level जो है वो बहुत हद तक नीचे चला जाएगा। अभी भी आप सुनते होंगे, जब आप अपने दादा से पूछना या फिर आपके घर पे जो भी बड़े होंगे उनसे पूछना, जब पहले जो है बहुत ही कम फीट पर ही पानियां निकल आते थे, जब बोरिंग करवाते थे ना तो बहुत कम फीट पर पानियां निकल जाते थे। पर आज ही, आज अगर आप बोरिंग करवाते हो तो आपको बहुत फीट नीचे जाना पड़ता है पानी के लिए। तो इसी से आप समझ सकते हो वाटर लेवल जो है वो तेजी से नीचे नीचे जाता जा रहा है और एक टाइम ऐसा आएगा कि वाटर लेवल बहुत एग्जॉस्ट हो सकता है। तो इससे हमें सतर्क होना है, हमें हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए भी छोड़ना है रिसोर्सेज को। ये नहीं कि आज आप Development कर रहे हो और जिसकी वजह से फ्यूचर जनरेशन को सफर करना पड़े। तो इस बात का हमें ध्यान रखना होता है और यही सस्टेनेबल Development हमें सीख देता है। ओके, यही हमें ये बताता है। अब देखो इसमें चैलेंज क्या आती है, इसमें प्रॉब्लम कहाँ आती है। जो भी Development है उसके लिए हमें रिसोर्सेज चाहिए, कंजप्शन ऑफ रिसोर्सेज होता है। कोई भी आप Development कर रहे हो, आप मान लो कोई भी, अ, बिल्डिंग्स बना रहे हो तो उसके लिए आपको रिसोर्सेज लगेंगे। ऐसा नहीं है कि बिना रिसोर्स के ही आप कोई भी Development कर ले रहे हो, आपको रिसोर्सेज लगते हैं। पर इधर ही जो है वो बहुत लोग खेल जाते हैं। अब ये जो रिसोर्सेज हैं ये हमें उतना ही यूज करना चाहिए जितनी की जरूरत है।
पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो रिसोर्सेज का ओवर यूज करते हैं, वो ज़रूरत से ज़्यादा ही रिसोर्सेज का यूज कर लेते हैं, जिसकी वजह से हमारे रिसोर्सेज का डिप्लीशन हो रहा है। Therefore the depletion of resources are taking place. तो इधर आप समझ रहे हो कि हम रिसोर्सेज का बहुत ही तेजी से हम उसको खत्म कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे फ्यूचर जनरेशन को प्रॉब्लम हो सकती है। So sustainable use of resources is required. इसलिए हमें रिसोर्सेज को सस्टेनेबल मैनर में यूज करना चाहिए। इस तरीके से यूज करो कि आज आपको प्रॉब्लम ना हो। ऐसा हम नहीं बोल रहे हैं कि आज आप पानी पीना छोड़ दो, पर ऐसा बोल रहे हैं कि आप पानी को कंट्रोल में यूज करो। पानी को कई जगहों पे पानी को ऐसे ही बहाया जाता है, तो क्या ये सही मैनर में यूज करना हुआ? अगर आप पानी को अच्छे से यूज करो, जितना आपको जरूरत है उतना ही यूज करो, तो पानी जो है वो हजारों साल तक चलेगा, नो डाउट। पर लोग क्या कर रहे हैं, वाटर को कुछ ज्यादा ही उसका एग्जॉस्ट कर रहे हैं, उसका शोषण कर रहे हैं, तो ऐसे क्या होगा, उसका डिप्लीशन हो जाएगा। इसलिए हमें रिसोर्सेज को सस्टेनेबल मैनर में यूज करना है। ओके, ये, ये बात आपको समझनी है। ऐसा नहीं बोल रहा सस्टेनेबल डेवलपमेंट कि आप रिसोर्सेज को यूज करना छोड़ दो, यूज करो आप, पर एक मैनर में यूज करो, उसका ओवर यूज मत करो। ओके, इस बात को हमें समझना है। एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया ग्राउंड वाटर इन इंडिया, हमारा ग्राउंड वाटर तेजी से नीचे घट रहा है, तो ये क्या हो रहा है, हम उसका ओवर यूज कर रहे हैं। और केस ऑफ क्रूड ऑयल, अब देखो दुनिया में जो है क्रूड ऑयल की डिमांड है। अब ये जो क्रूड ऑयल ऐसा है जो कि बहुत साल लग जाते हैं इसे बनने में। पानी तो चलो हर मौसम जो है वो दोबारा से वो रिस्टोर हो जाता है, बारिश होती है पानी स्टोर हो जाता है, पर क्रूड ऑयल को सालों लग जाते हैं बनने में। तो अगर ये एक बार खत्म हो गए ना तो सौ साल से ज्यादा लग सकते हैं इसे बनने में। तो इसलिए हमें इन चीजों को थोड़ा-थोड़ा करके जितना हो सके अपनी तरफ से इसे हमें सस्टेनेबल मैनर में यूज करना चाहिए, ताकि आगे वाले लोग भी इसे यूज कर सकें। ओके, आप समझ रहे हो? तो इसलिए हमें क्या करना है, सस्टेनेबल मैनर में डेवलपमेंट को फॉलो करना है। अब एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो अगर मान लो आपको ये समझना भी है और अगर आप एग्जाम में इस स्टेटमेंट को लिख लेते, लिख देते हो तो एग्जामिनर बहुत खुश हो जाएंगे। अगर ये पॉइंट को आप मेंशन कर देते हो तो एग्जामिनर आपको सीधे मार्क्स देगा। ओके, ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत महत्व रखता है, इसे समझो। We have not inherited the world from our forefather, we have borrowed it from our children. कई लोग क्या समझते हैं कि ये जो हमारे आ-, आसपास आज जो भी रिसोर्सेज हैं ये हमें हमारे पूर्वजों से मिली है और हम इसे जम के उड़ाते हैं।
पर हमें ऐसे थिंकिंग नहीं रखनी है। हमें ये सोचना है कि हमें ये हमारे दादा परदादा ने नहीं दी है, बल्कि ये हमने उधार लिए हमारे आने वाले जनरेशन से। जो नेक्स्ट जनरेशन में जो आने वाले लोग हैं उससे हमने ये उधार लिया है और उधार ली हुई चीज दोबारा देनी पड़ती है उनको। तो हम इसको ओवर यूज कर रहे हैं। तो ये चीज हमें समझना है कि ये जो है ये हमें हमारे दादा परदादा से नहीं मिली है, बल्कि ये हमने बोरो ली है, हमने उधार लिया है हमारे आने वाले जनरेशन से। तो ये हमें सेंटेंस ध्यान में रखना है और तब जाके रिसोर्सेज को यूज करना है। ओके, तो आई होप आप समझ गए Sustainability of Development को। So let's move further. So हमने इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लिया, हमने पूरा थियरी पोर्शन समझ लिया और इस चैप्टर के notes जो हैं वो आपको नीचे, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उसका लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर आप जाना, फिर आप वो जो पीडीएफ ओपन होगा उसे आप डाउनलोड कर लेना। और इसका पार्ट वन, अ, जो है notes का पार्ट वन, वो आपको पार्ट वन वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो इस तरीके से आप notes को डाउनलोड कर लेना अगर आपको notes चाहिए तो। और हाँ, अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चाहते हो कि आप तक टाइम टू टाइम वीडियो पहुंचती रहे, आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाए वीडियो डालते ही, तो आप ज़रूर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। आपको बेल जैसा आइकन दिखेगा, उसको आप प्रेस करना और ऑल पे क्लिक करना। ऑल पे क्लिक करने के बाद क्या होगा कि जैसे भी वीडियो आएगी मेरी, तो क्या होगा, आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आएगा और आपको पता चल जाएगा कि कोई वीडियो आया है और आपको टॉपिक भी पता चल जाएगा। तो इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.